कौवा किसी का धन नहीं चुराता है, फिर भी वह किसी का प्रिय नहीं है। कोयल किसी को भी धन नहीं देती है, फिर भी लोगों को प्रिय है। फर्क सिर्फ मीठी बोली का है, जिसे सब जानते हैं और मानते भी हैं, परंतु अपनाते नहीं हैं ज्यादातर लोग। कुछ नहीं मिलता दुनिया में मेहनत के बगैर, मेरा अपना साया भी धूप के आने से ही मिलता है। इसलिए इन शब्दों को समझ लिया और शब्दों का सही चयन कर लिया तो वृश्चिक राशि वाले लोगों के लिए यही शब्द मार्च 2023 के महीने में सफलता के गुरु मंत्र बन जाएंगे। नमस्कार प्रिय साथियों, मैं हूं Suresh Shrimali. आप देख रहे हैं वृश्चिक राशि मार्च 2023 राशिफल। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आगे बढ़ने से पहले एक इंपॉर्टेंट बात, अगर आप मुझसे पर्सनली मिलना चाहते हैं तो मैं 25 फरवरी को मुंबई में हूं, 26 फरवरी पुणे, 27 फरवरी दिल्ली में रहूंगा, 3 मार्च को जोधपुर, 4 मार्च को जयपुर, 5 मार्च चंडीगढ़ रहूंगा, 10 और 25 मार्च को मुंबई, 11 मार्च को नागपुर, 12 मार्च को नासिक में रहूंगा और 18 मार्च को दिल्ली के साथ 19 मार्च को इंदौर और 26 मार्च को रायपुर में रहूंगा छत्तीसगढ़ में। 13 से 17 मई में मैं सिंगापुर की यात्रा पर रहूंगा। अगर आप चाहें तो यहां पर मुझसे पर्सनली मिल सकते हैं या फिर टेलीफोनिक और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग अपॉइंटमेंट के द्वारा भी जुड़ सकते हैं। प्रिय साथियों, आज के कार्यक्रम में सबसे पहले हम बात करेंगे ग्रहों के परिवर्तन की। आपको कौन सी डेट पर अलर्ट रहना चाहिए और कौन सी आपके लिए शुभ डेट्स है। Business and wealth, job and profession, family life, love life और रिलेशनशिप, स्टूडेंट और लर्नर, सेहत और ट्रैवल प्लान की बात करने के बाद यादगार और शानदार होंगे उपाय जो आपके महीने को अच्छा कर देंगे। आइए सबसे पहले बात करते हैं ग्रहों के परिवर्तन के। 12 मार्च से शुक्र छठे भाव मेष राशि में रहेंगे, 13 मार्च से मंगल अष्टम भाव मिथुन राशि में रहेंगे, 15 मार्च से सूर्य पंचम भाव में मीन राशि में और 16 मार्च को बुध भी पंचम भाव मीन राशि में और 31 मार्च से बुध छठे भाव मेष राशि में रहेंगे। मेरे प्रिय साथियों, आप, मैं, आम खास कोई भी हो, दो चार दिन में आप नोट कर लीजिएगा, हर महीने के ऐसे खराब होते हैं जो निराशावादी होते हैं, टेंशन डिप्रेशन होता है, काम नहीं बनते हैं, रिश्ते टूट जाते हैं, कई प्रकार की और नेगेटिविटीज आ जाती है। वो वक्त तब होता है जब वृश्चिक राशि से चंद्रमा, जो कि मन और मस्तिष्क के स्वामी है, वो जब चौथे आठवें बारहवें आएंगे तब आपको तकलीफ देंगे। ये डेट मैं आपको एडवांस में इसलिए दे रहा हूं ताकि जब ये वक्त आए तो आप अलर्ट रहें। इसी कड़ी में एक, दो, अट्ठाईस, उनतीस, तीस मार्च को आठवें रहेंगे, ग्यारह, बारह मार्च को बारहवें और उन्नीस, बीस मार्च को चौथे रहेंगे। ऐसा नहीं है कि सिर्फ अशुभ डेट ही है, इसके साथ साथ शुभ डेट भी है शुभ योगों से बनने वाले। एक, दो, आठ, नौ, दस, इक्कीस, बाईस, तेईस, अट्ठाईस, उनतीस, तीस मार्च को गुरु और चंद्रमा का केंद्र का संबंध बनाएगा महान गज केसरी योग। अट्ठाईस, उनतीस और तीस मार्च को अष्टम भाव में चंद्र मंगल का महालक्ष्मी योग। चौदह मार्च तक फोर्थ हाउस में और सोलह मार्च से पंचम भाव में सूर्य बुध का बुधादित्य योग रहेगा।
ग्यारह मार्च से पंचम भाव में गुरु शुक्र का शंख योग और इस पूरे महीने फोर्थ हाउस में शश योग रहेगा। इसी से हमने आपका राशिफल तैयार किया है। अब ग्रहों के साथ साथ देवी देवता भी बड़ा आशीर्वाद देंगे आप। छह और सात मार्च को होली के रूप में, पंद्रह मार्च शीतलाष्टमी, बाईस मार्च चैत्र नवरात्रा और तीस मार्च को रामनवमी रहेगी। आइए बिज़नेस एंड वेल्थ से शुरुआत करते हैं। अगर आपका बिज़नेस खाने पीने का है, लघु और कुटीर उद्योग है, घर से काम करते हैं, फ़ूड एंड बेवरेजेस के साथ hotel, restaurant, tours and travel, spa, salon, gym का है, गारमेंट्स का है, एक्सपोर्ट का है, तो आपके लिए नई सौगात लेकर आ रहा है। मैन्युफैक्चरिंग यूनिट वाले लोगों को और मेहनत करनी पड़ेगी, कंस्ट्रक्शन, प्रॉपर्टीज़, माइनिंग के लोगों को नए लोगों को रिक्रूट करना पड़ेगा और मैनेजमेंट सुधारना पड़ेगा, तब जाकर तरक्की मिलेगी। चौदह मार्च तक फोर्थ हाउस में सूर्य बुध का बुधादित्य योग निश्चित रूप निश्चित तौर पर आपको बिज़नेस में इनोवेटिव और क्रिएटिव आइडियाज़ देंगे, मौके भी देंगे, चौके आपको लगाने हैं। सेल्स और सर्विस बढ़िया रखिए और स्पेशली आफ्टर सेल सर्विस। 11 मार्च तक सेवंथ हाउस के लॉर्ड शुक्र पंचम भाव में गुरु के साथ शंख योग बनाएँगे, जिससे मार्च महीने में नए आइडियाज़ और ऐसा कुछ आपके साथ किसी कंपनी का जुड़ना, दूर दराज के लोगों का जुड़ना, कॉन्टैक्ट आपको कॉन्ट्रैक्ट दिला सकते हैं। 16 मार्च से बिज़नेस के कारक बुध का बिज़नेस हाउस से पराक्रम और लाभ का संबंध बनेगा। इसके आपको लाभ पहुँचाने के लिए कुछ लोग मिलेंगे ज़रूर। हो सकता है आपका लव पार्टनर ही आपको बिज़नेस पार्टनरशिप में मदद कर दे, लाइफ पार्टनर बिज़नेस पार्टनरशिप में मदद कर दे और कहीं अच्छी जो आपकी लीडरशिप क्वालिटी है वो आपको बड़े चांस दिलवा सके। इस महीने आपको फोर्थ हाउस में शश योग रहेगा, जिससे media, fashion, printing, designing, app developer, web developer, social media पर मार्केटिंग करने वाले लोग, IT professional लोगों के लिए नए क्लाइंट लेकर आ रहा है। अब बात करते हैं हमारे जॉब एंड प्रोफेशन की। देखिए, जॉब के जो लॉर्ड है, 12 मार्च तक मंगल की चौथी दृष्टि कर्म भाव पर होने से जो लोग ऑनलाइन या फिर घर पर बैठकर काम करते हैं, वर्क फ्रॉम होम करते हैं, IT professional है, उनको अच्छा सहारा और मदद मिलने वाली है। चौदह मार्च तक फोर्थ हाउस में सूर्य बुध का बुधादित्य योग मैनेजमेंट और लॉ के लिए बहुत अच्छा है। बेरोजगार लोगों को अपनी खूबी के अनुसार जॉब मिल जाएगी और उनकी जॉब हो सकता है दूर दराज में मिले। कॉन्फिडेंस थोड़ा आपके पास आ जाएगा और शुरुआत होगी, लेकिन अच्छी शुरुआत होगी। चौदह मार्च तक सूर्य की सातवीं दृष्टि कर्म स्थान पर होने से पिता, घर के बड़े बुज़ुर्ग और कोई इंपॉर्टेंट व्यक्ति आपको बहुत अच्छी सलाह देंगे या अच्छी जॉब के लिए या जॉब में परिवर्तन के लिए मदद करेंगे। हालाँकि राहु की पांचवी दृष्टि कर्म स्थान पर होने से घबराहट, बेचैनी, डर और चिंता आपकी पीछा नहीं छोड़ेगी। शंख योग होने की वजह से आप नई जॉब का शंखनाद भी कर सकते हैं, नए इनकम सोर्स जनरेट कर सकते हैं। रिसर्च एंड डेवलपमेंट और अच्छी और नई पढ़ाई करके आप अपनी काबिलियत का लोहा मनवाने में इस महीने कहीं ना कहीं ज़रूर आगे रहेंगे और इस पर सफलता मिलेगी। अब आगे बढ़ने से पहले एक monthly वास्तु टिप जान लेते हैं। घर के मुख्य दरवाजे पर रोशनी ज़रूर आनी चाहिए और साथ ही घर के सभी कोनों को भी रात में रोशन रखें, ऐसी कुछ व्यवस्था करिए, घर में नेगेटिविटी कभी नहीं रहेगी। बात करते हैं फैमिली लाइफ, लव लाइफ और रिलेशनशिप की।
देखिए 11 मार्च तक सेवंथ हाउस जो कि फैमिली का है, उसके लॉर्ड शुक्र पंचम भाव में गुरु के साथ शंख योग बनाएँगे। एक बात होता है कि संतान, पति और परिवार का पूरा सुख मिलेगा और इसमें सुधार से आपको मेंटल पीस मिलेगा। बच्चों की पढ़ाई लिखाई और उनके करियर के लिए आप बहुत अच्छा काम करेंगे। इस पूरे महीने फोर्थ हाउस में शश योग रहेगा, जिससे अच्छी चीज़ें खरीदना, कोई गाड़ी चलाना सीख सकते हैं, कोई अच्छा हुनर आप सीख सकते हैं। पर्सनल चीज़ों के साथ साथ प्रोफेशनली भी आप आगे बढ़ेंगे। लव पार्टनर को अब लाइफ पार्टनर बनाकर सुकून मिलेगा और लाइफ पार्टनर के साथ बिज़नेस पार्टनरशिप भी बढ़ सकती है। तेरह मार्च से सेवंथ हाउस में पाप करते दोष रहेगा, जिससे मार्च में कुटुंब में कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग के कारण थोड़ी परेशानी ज़रूर आ सकती है। आपकी ड्रेसिंग सेंस और शानदार रहेगी, इससे कुछ लोग जलन रखेंगे और आपके बारे में बुरी बुरी बातें करेंगे, आपकी इमेज खराब करने की कोशिश करेंगे। इसलिए बहुत ज़्यादा दिखावा या किसी तरह की कोई पंप एंड शो की क्वालिटी वैसे भी आपको नहीं रखनी चाहिए, वो है भी नहीं और रखनी भी नहीं चाहिए। शुभ और मांगलिक कार्यों के लिए और घर में नए मेहमान के आने की कुछ योजनाएँ बन रही है जो आगे बढ़ेगी। बात करते हैं हमारे प्यारे स्टूडेंट और लर्नर्स की। देखिए 11 मार्च तक फिफ्थ हाउस में गुरु शुक्र का शंख योग रहेगा, जिससे आप शंखनाद करेंगे, कुछ परिवर्तन लाएँगे। कॉम्पिटेटिव एग्ज़ाम हो या जनरल एग्ज़ाम में आपकी तैयारी बहुत शानदार रहेगी और स्टडीज में आपकी प्रिपरेशन अच्छी रही तो आपको नई सौगात मिलने वाली है। यहाँ पर 16 मार्च से पढ़ाई के घर में सूर्य बुध का बुधादित्य योग, मीडिया, मैनेजमेंट, लॉ और आईटी प्रोफेशन के लिए बहुत अच्छा समय है। मेडिकल और सर्जरी जो सर्जरी की पढ़ाई कर रहे हैं उन लोगों के लिए अच्छा समय नहीं है, बहुत ध्यान रखना पड़ेगा। इस पूरे महीने पढ़ाई के घर में पाप करते दोष रहेगा, यानी दोनों तरफ़ पापी ग्रह विराजमान रहेंगे, जिससे आपका कॉन्फिडेंस थोड़ा कमज़ोर रहेगा और रिज़ल्ट आप चाहिए बहुत अच्छा है, लेकिन उसके लिए सोशल मीडिया और दूसरी चीज़ों में ऐसे इन्वॉल्व हो जाते हैं जो आपके रिज़ल्ट को खराब कर सकते हैं। अब बात करते हैं सेहत एंड ट्रैवल प्लान की। चार बार आपको पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ में यात्राएँ करने का अवसर बनेंगे। पंद्रह मार्च से बुध का अष्टम भाव से नवम पंचम राजयोग रहेगा। फुल बॉडी चेकअप कराइए, आपको अच्छी सक्सेस मिलेगी। शनि की तीसरी दृष्टि छठे भाव पर होने से एलर्जी की तकलीफ़, स्किन की प्रॉब्लम, ब्लड से संबंधित कोई रोग आपको आ सकता है, बहुत ज़्यादा ख्याल रखना पड़ेगा। आइए बात करते हैं <clears throat> कार्यक्रम के अंत में कि मार्च महीने में भूलकर भी वृश्चिक राशि वाले लोगों को क्या नहीं करना चाहिए। अपनी उम्र से छोटों और बड़ों को आपस में किसी भी प्रकार से नाराज़ न करें और भिड़ाने का काम न करें। गाड़ी चलाते समय लापरवाही मंगलवार और शनिवार को भारी पड़ सकती है। नुकीली और काली वस्तुएँ, धारदार हथियार, आग और करंट से खतरा हो सकता है, इससे दूर रहें। बात करते हैं विशेष उपाय की।
दो मार्च आंवला की एकादशी पर आप अपने बिज़नेस और जॉब से संबंधित काम में सफलता सुनिश्चित करने के लिए आंवले का पेड़ लगाएँ और पूरे महीने आंवले के पेड़ की देखभाल जब तक वो कहीं के मैच्योर नहीं हो जाता, देखभाल करिए। आंवला लोगों में बांटना चाहिए। छह मार्च होली का दहन पर पान के एक पत्ते पर एक साबुत सुपारी, पाँच कमल गट्टे और घी में डुबो कर रखें। ओम हम हनुमंते नमः। मंत्र सत्ताईस बार जाप करें और अग्नि में डाल दीजिए। बाईस मार्च चैत्र नवरात्रि पर प्रातःकाल स्नान आदि कार्यों से निवृत्त होकर माँ काल रात्रि की आराधना और ध्यान करें। साथ ही या देवी सर्वभूतेषु माँ कालरात्रि रूपेण संस्थिता। नमस्तस्ये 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 नमो नमः। रोज़ाना ग्यारह माला जाप करें। तीस मार्च रामनवमी पर भगवान श्री राम को आटे की पंजरी बनाकर भोग लगाएँ और चंद्राष्टकम का पाठ करें। इससे जॉब और पर्सनल प्रोफेशनल लाइफ में आई हुई दुविधाएँ दूर हो जाएगी, कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा। मेरे प्रिय वृश्चिक राशि वाले दर्शकों, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और व्यस्त रहिए। आप मुझसे पर्सनली मिल भी सकते हैं या टेलीफोनिक और वीडियो कॉन्फ्रेंस या अपॉइंटमेंट से भी जुड़ सकते हैं। दिए गए नंबर पर संपर्क करके पूरी जानकारी हासिल कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही। प्यार भरा नमस्कार और बहुत बहुत आशीर्वाद।